नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का the news में। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल के पूर्व मिदनापुर जिले के भूपति नगर में शनिवार सुबह राष्ट्रीय जांच एजेंसी NIA के एक टीम पर हमला हो गया और अब इस हमले को लेकर Congress और BJP दोनों ने ही ममता सरकार पर जमकर निशाना साधा है। और Congress के नेता अधिरंजन चौधरी ने तो यह भी कह दिया है कि ममता सरकार ही इस तरीके के अटैक को शह देती है, जिसकी वजह से इस तरीके के बड़े मामले निकलकर सामने आते हैं। तो BJP ने भी ममता सरकार के जो आप राज को गुंडा राज बता दिया है। क्या कुछ है पूरा माजरा, विस्तार से समझिए, किस तरीके की आ रही प्रतिक्रिया, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। तो NIA अधिकारी Trinamool Congress के ही एक नेता के घर पर 2022 में हुए विस्फोट मामले की जांच के लिए पहुंचे थे। तभी उग्र भीड़ ने उनकी कार पर पत्थरबाजी शुरू कर दी, जिससे गाड़ी की जो है विंड स्क्रीन क्षतिग्रस्त हो गई और उसमें सवार एक अधिकारी घायल हो गया। यह घटना सुबह 5:30 बजे की है। NIA Team की ओर से मनवेंद्र जाना और अज्ञात के खिलाफ शिकायत दर्ज की गई। NIA अधिकारी मनोब्रतो जाना को गिरफ्तार करते मौके पर पहुंचे थे। NIA सूत्र बताया कि छापेमारी से पहले केंद्रीय जांच एजेंसी की ओर से स्थानीय पुलिस स्टेशन को सूचित किया गया था, फिर भी उचित सुरक्षा की व्यवस्था नहीं की गई। घटना के संबंध में NIA द्वारा स्थानीय पुलिस स्टेशन में एक आधिकारिक शिकायत भी दर्ज की गई। NIA अधिकारी द्वारा दायर शिकायत के आधार पर भूपति नगर पुलिस स्टेशन द्वारा मुख्य आरोपी मनोब्रतो जाना, उसके परिवार के सदस्य और अन्य अज्ञात के खिलाफ आईपीसी की धारा 341, 332, 353, 146, 323, 427 और 34 की पीडीपीपी अधिनियम के तहत जो है धारा के 3 के तहत एक प्राथमिकी दर्ज की गई है। उग्र भीड़ द्वारा पत्थरबाजी के बीच एजेंसी ने मनोब्रतो जाना को गिरफ्तार किया था। वहीं अब इस मामले को लेकर पश्चिम बंगाल Congress के अध्यक्ष अधिरंजन चौधरी ने पूर्व मेदिनीपुर जिले के भूपति नगर में राष्ट्रीय एजेंसी यानी NIA की टीम पर हुए हमले को लेकर कड़ी निंदा की। उन्होंने इस मामले को लेकर प्रतिक्रिया दी और इस प्रतिक्रिया को देते हुए उन्होंने कहा कि गुंडे लोग सरकार की मदद से हमलावर होते हैं तो यह घोर निंदनीय है। उन्होंने केंद्रीय जांच एजेंसी NIA, ED और सीबीआई की जांच को लेकर कहा कि वह सही कर रही है या गलत, ये अलग बात है। इन एजेंसियों के इस्तेमाल जिस तरह से किए जा रहे हैं वो सबको पता है। केंद्रीय आपको बता दें Congress के नेता अधिरंजन चौधरी ने यह भी कहा कि अगर कोई वेश बदलकर ED, सीबीआई, NIA के अधिकारियों पर हमला कर रही हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। उनके सूबे की पुलिस को हिरासत में लेना चाहिए। बंगाल पुलिस को इस पर कार्रवाई करनी चाहिए। पश्चिम बंगाल की सीएम mamata banerjee पर भी निशाना साधते हुए Congress नेता अधिरंजन चौधरी ने कहा कि उनकी शह पर सूबे में गुंडे तत्व इस तरह से हमले कर रही हैं, लेकिन बहाना बनाकर बंगाल के गुंडों को मदद जो है दी जा रही है। और क्या कुछ कहते नजर आए इस दौरान अधिरंजन चौधरी, जरा एक बार आप भी सुनिए।
संदेशखाली की घटना दरिंदों की हमारे बंगाल की महिला पर जिस तरीके से यौन शासन किए हैं, यौन अत्याचार किए हैं, इसके लिए मैं बंगाल की एक नुमाइंदी होने के नाते शर्मिंदा महसूस करते हैं। और mamata banerjee जैसी मैं किसी को बचाव करने के लिए राजनीति नहीं करती।
ये सच है कि देश की कोने कोने में, चाहे मणिपुर हो, चाहे उत्तर प्रदेश हो, सारे देश में महिला पर अत्याचार, बलात्कार भारी मात्रा में इजाफा हो चुकी है। इसके विरोध Congress पार्टी पुरजोर कर रही है। मणिपुर की घटना के खिलाफ राहुल गांधी जी की अगुवाई में सारे देश देख चुके हैं Congress पार्टी किस तेवर के साथ इनका विरोध किया। मैं खुद मणिपुर गई थी, मैं खुद मणिपुर गए थे जायजा लेने के लिए, और मैंने ये भी मांग किया था कि अगर मणिपुर हिंदुस्तान की कोई हिस्सा हो तो प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi, जो दुनिया भर में कोई देश जाने में देर नहीं लगाते, तो उनको कम से कम एक बार मणिपुर जाना चाहिए था। लेकिन मैं इसी संदर्भ के साथ साथ कोई दुहाई अपनाते हुए अपने प्रदेश पश्चिम बंगाल की आज की हालत को अनदेखी करना, लोगों को बरगलाना और गुमराह करने की कोई प्रयास अगर कोई करे तो मैं इनके सीधे तौर पर विरोध इसलिए करता हूं कि महिला कहीं के भी हो, चाहे बंगाल की हो, चाहे बिहार की हो, अरुणाचल की हो और असम की हो, कहीं जगह हिंदुस्तान में कोई महिला पर कोई अत्याचार, यौन शोषण हम सबके लिए शर्मिंदगी की बात होती है। तो बंगाल में क्या हुआ और बंगाल में क्यों जानबूझकर ये सारे दरिंदों को इस तरीके की राहत और मदद बंगाल के मुख्यमंत्री आज की तारीख तक कर रही है, इसका जवाब बंगाल के आम लोग जरूर देंगे।
तो जैसा कि आपने सुना कि अधिरंजन चौधरी जो है इस मामले को लेकर लगातार ममता सरकार को घेरते नजर आए, तो वहीं इस मामले पर लगातार जो है हम बता रहे हैं कि रिएक्शंस जो है देखने के लिए मिल रहे हैं। और इस मामले पर शहजाद पूनावाला ने भी बाकायदा जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, जहां पर वो काफी कुछ कह रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि Trinamool Congress आज के वक्त में टेरर माफिया बन चुकी है, करप्शन जो है mamata banerjee सरकार के अंदर फल फूल रहा है और TMC सरकार के अंदर जो लॉ एंड ऑर्डर है वो पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। उन्होंने बताया कि जो अब NIA के साथ हुआ है ये 2 संदेश खाली 2.0 जैसा है। वही इस मामले को लेकर BJP के नेता जो है अग्निमित्रा पॉल का भी बयान सामने आया। क्या कुछ कह रही हैं अग्निमित्रा पॉल जी, जरा सुनिए।
NIA को लेके राज्यपाल ने बोला है वो स्ट्रॉन्ग एक्शन लेने के लिए बोला है।
स्ट्रॉन्ग एक्शन तो लेना ही है।
ये क्या mamata banerjee का पारिवारिक संपत्ति है क्या पश्चिम बंगाल, कि वो जो कोई जो भी मन में आए वो कर सकते हैं? जब संदेश खाली का गुंडा शेख शाहजहां को ED पकड़ने गया था तो ED का ऑफिसर का सर फोड़ दिया गया था। तब मुख्यमंत्री बोले थे घर के महिला लोग सब निकल के आना, जब सेंट्रल एजेंसी को देखोगे हाथा खुंती लाठी बोटी जो भी घर में मिलेगा उसको लेकर अटैक करना। कौन उस्का रहा है, कौन इंस्टिगेट कर रहे हैं? ये मुख्यमंत्री mamata banerjee. और आज फिर संदेश खाली का घटना आज दोहराया गया। हम लोग बहुत शर्मिंदगी महसूस कर रहे हैं। आज पश्चिम बंगाल का नागरिक होकर हम लोग अशेम्ड है। और आज ये और भी ताज्जुब लग रहा है कि जो लोग बम विस्फोट में आरोपी है, वो विप्लव माइती जैसा लोग, उनको प्रोटेक्ट करने का इतना उतला क्यों हो रहा है हमारे मुख्यमंत्री? उनके साथ क्या क्या जोड़ है उनका? शेख शाहजहां 360 करोड़ का ड्रग्स का बिजनेस करता था, उसका 70-30 का फंडिंग क्या mamata banerjee के पास जाता है कालीघाट और शांति निकेतन में? उसीलिए शेख शाहजहां, ये गुंडा बम विस्फोट वाला क्रिमिनल विप्लव माइती, उनको सपोर्ट कर रहे हैं। आज इतना दुख की बात है कि ये सरकार, ममता सरकार को चलाया जा रहा है, ये क्रिमिनल वो लोग चलाते हैं।
चीफ मिनिस्टर ने बोला है क्यों उनको पहले रिपोर्ट ना दे के क्यों NIA अभियान किया है अभी?
ताकि उनको रिपोर्ट दे पहले, उनको पुलिस को बताया जाए, और फिर जब जाए तो सारे जितना डॉक्यूमेंट्स, जितना काला चिट्टा सब गुम कर दे वो। इसीलिए आपको बताएंगे क्या mamata banerjee? हम लोग क्या बुर्बक है? आप इंटेलिजेंट हो सकते हैं, हम लोग बुर्बक नहीं है। वो लाल डायरी, नील डायरी जिससे पकड़ा गया था शारदा का सारे काला काला चिट्टा, जिसको आपका पुलिस ऑफिसर पूरा जलाकर उसको खत्म कर दिया, आपको फिर से बताएंगे क्या कि आपका पुलिस सारे सबूत मिटा दे? जैसे आप कामदुनी का केस, हमारे बेटी का पूरा आप जितना भी तथ्य था सब आप ये कर दिए, लोपट कर दिए। आपको कुछ बोल के नहीं जाएगा। ED सेंट्रल एजेंसी है, NIA central agency है, उन लोग को जो लगेगा उन लोग करेगा, जो दोषी है, जो क्रिमिनल है उसको पकड़ा जाएगा। आप कुछ नहीं कर सकते।
जैसा कि आपने सुना, अग्निमित्रा पॉल जी कह रही हैं कि गवर्नर जो हमारे गार्डियन है और mamata banerjee का जो भड़काना है वो काम नहीं करेगा, हम किसी भी तरीके से इसे इसी तरीके से आगे बढ़ने नहीं देंगे। वहीं इस मामले को लेकर BJP के नेता राहुल सिन्हा का भी बयान सामने आया है। क्या कुछ कह रही हैं राहुल सिन्हा भी, जरा सुनिए।
देखिए, NIA का ऊपर हमला हुआ तो मुख्यमंत्री mamata banerjee उसको समर्थन किया, हमलाकारी का पक्ष में खड़ा हुआ। जैसे संदेशखाली में भी Trinamool Congress पहले तो हमलाकारी का साथ दिया और ये एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया है ऐसा बोले थे, बाद में पीछे हटा। और यहीं पर भी जो पूर्व मिदनापुर का हमला जो NIA का ऊपर हुआ, उस हमला में भी mamata banerjee साथ दे रहा है। जहां पर मुख्यमंत्री साथ दे रहा है हमलाकारी का, वहीं पर तो हमला हो गई। इसीलिए उत्साहित होकर लॉकेट चटर्जी के ऊपर हमला हुआ, कल दूसरा किसी के ऊपर हमला होगा। कारण ये हमला करा रहा है mamata banerjee ने।
जैसा कि आपने सुना, राहुल सिन्हा का कहना है कि NIA पर जो अटैक हुआ है वो mamata banerjee के आप कह सकते हैं समर्थन से ही हुआ है। वो हमेशा अटैकर्स के साथ जो है रहती हैं, जैसा संदेशखाली में शुरुआत में रहा। TMC ने अब पीछे एक स्टेप लिया है, लेकिन इसके बावजूद ये सब कुछ हो रहा है क्योंकि mamata banerjee खुले तौर पर अपना समर्थन जो है इस तरीके से गुंडों को दे रही है। और इस मामले को लेकर पश्चिम बंगाल के गवर्नर जो है सीवी बोस जो है, आनंद बोस, उन्होंने भी क्या कुछ कहा है, एक बार जरा सुनिए।
I am getting the version of NIA and then the report of the government. Then only as governor I will be able to say anything about it for certain. What is reported is ghastly, shocking. It should never have happened. A democracy cannot afford to have such things to happen in future. The law has to take its course. The tendency of goons and antisocial elements bullying the law enforcement agencies does not bring credit to anybody down the line. We should deal with it with an iron hand. That is a matter which has been examined by legal experts who have endorsed the decision taken by the governor.
कि आपने सुना, उन्होंने कहा कि मुझे पता चला है कि NIA जो है उसका वर्जन भी पता चला है और गवर्नमेंट के तरफ से जो रिपोर्ट आई है वो भी क्या है, लेकिन एक गवर्नर के तौर पर जब मैं तभी बोल पाऊंगा जब ये चीज़ें सर्टेन हो जाएंगी। मुझे जो मिला है उसे सुनकर तो मैं बहुत ज़्यादा जो है शौक हूँ। ऐसा कभी भी नहीं हुआ। एक लोकतंत्र में इस तरीके से कानून को अपने हाथ में लेना सरासर गलत है और जिस तरीके से एंटी सोशल एलिमेंट्स है जो कि लॉ का गलत इस्तेमाल कर रही हैं, उनके खिलाफ भी चीज़ें जो है सख्त से सख्त उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। वहीं केंद्रीय मंत्री शांतनु ठाकुर का भी इस मामले को लेकर बयान है, क्या कुछ कह रहे हैं शांतनु ठाकुर, जरा सुनिए।
बहुत ही घटिया काम चल रहा है वेस्ट बंगाल में। इस सरकार के द्वारा जानबूझकर इसको किया जा रहा है कि यहाँ सेंट्रल जो फोर्स है, फिर सेंट्रल का जितने सारे हमारे फोर्स और जो डिटेक्टर सब्जेक्ट है, मतलब कि जैसे NIA है और भी सारे, ये लोगों के ऊपर आक्रमण का मतलब है यहाँ का डेमोक्रेसी का संतुलन विकलांग हो गया है। इसके लिए मैं इलेक्शन कमीशन को थोड़ा सूचित करना चाहता हूँ कि इस विषय पर नजर रखकर यहाँ और भी प्रोटेक्शन बढ़ाए, इलेक्शन फ्रेश एंड फेयर हो, इसके लिए भी मैं मांग करूंगा इलेक्शन कमीशन को।
संदेशखाली में जो घटना हुआ था, ED पर हमला हुआ था, उसके बाद फिर दोबारा NIA पर हमला हुआ।
इसीलिए बोला ना, यहाँ और भी ज्यादा प्रोटेक्शन चाहिए बंगाल में। और इलेक्शन कमीशन से मांग करता हूँ, आप लोग जो सेंसिटिव इलाका है वो जगह में थोड़ा ज्यादा करके आपका जो सिक्योरिटी एम्प्लॉय करिए कि इसके द्वारा वो जगह सुरक्षित हो और वोट अच्छी तरह से हो पाए।
जैसा कि आपने सुना, उन्होंने कहा कि ये जो है वो साफ तौर पर कह रहे हैं कि राज्य सरकार द्वारा ही किया गया है और ये NIA जैसी एजेंसीज को जो है इम्बैलेंस करने के लिए किया जा रहा है, लोकतंत्र को खत्म करने के लिए किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मैं चाहूंगा कि इलेक्शन कमीशन ऐसी चीजों पर नजर बनाए और लोगों को प्रोटेक्शन जो है वो देने का काम करे। वही इस मामले पर दिलीप घोष का भी क्या कुछ बयान है, एक बार जरा सुनिए।
बंगाल से बार बार इस प्रकार घटना देखने को मिलता है जहां देश विरोधी शक्तियों का हाथ लगता है। संदेशखाली में हमने देखा है ED के ऑफिसर को घेर करके मारने का प्रयास हुआ, क्योंकि किसी एक भ्रष्टाचारी को पकड़ने के लिए गया था। उसी प्रकार भूपति नगर में पूर्व मेदिनीपुर में एक ही घटना हुआ है, वहां भी और NIA ने किसी बम विस्फोट के सिलसिले में किसी को पूछने के लिए गया था तो जनता ने घेर के उनको मारना शुरू किया। ये कोई एक सामान्य घटना नहीं है, अचानक हो गया ऐसा नहीं है, इसके पीछे पूरा योजना है। पूरा देश देख रहा है। बंगाल एक सीमावर्ती प्रदेश है जहां भ्रष्टाचार, देशद्रोहिता एक सर्वोपरि है, इसलिए बार बार इस पर घटना घटता है, जिस घटना से सबको और एक अचंभित कर देता है। मुझे लगता है कि सरकार को भी सीरियसली सोचना चाहिए इस प्रकार घटना क्यों बार बार हो रहा है। कहीं पटाखा फोड़ दिया बोल करके बम फोड़ दिया जाता है, घर वार गांव उड़ जाता है, और जब उसका इंक्वायरी होता है तो यहाँ की सरकार, नेता और पॉलिटिशियन उसका आड़े आते हैं, लोगों को आगे कर देते हैं। तो बड़ी चिंताजनक स्थिति है और इसको सीरियसली लेना चाहिए।
तो जैसा कि आपने सुना कि BJP नेता दिलीप घोष भी इस मामले को लेकर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए नजर आए हैं। लगातार बंगाल में जिस तरीके से NIA पर बैक टू बैक हमले हो रहे हैं, केंद्रीय जांच एजेंसी को बढ़कर जो आप कह सकते हैं उनके ऊपर हमले किए जा रहे हैं, उनके ऊपर जो है ये जानलेवा हमला किया जा रहा है, जिससे काफी ज्यादा अगर आप देखेंगे माहौल खराब हो चुका है। BJP लगातार कह रही है कि पश्चिम बंगाल में कानून का शासन अब खत्म हो चुका है, बंगाल में पूरी तरीके से गुंडा राज हो चुका है, माफिया राज हो चुका है और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee सरेआम इनको पूरा पूरा अपना समर्थन देती हुई नजर आ रही है। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि पूरा मामला क्या है। इस मामले पर आपकी भी जो राय हमें Comment सेक्शन में Comment करके जरूर से जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।